इस वीडियो में बात करेंगे working principle of a transformer, transformer के Working Principle के बारे में। जो बेसिक प्रिंसिपल है, जिस प्रिंसिपल पर transformer काम करता है, वो है electromagnetic induction. Okay, transformer works on the principle of electromagnetic induction. Transformer works on the principle of electromagnetic induction. Transformer electromagnetic induction के सिद्धांत पर काम करता है। इंडक्शन। ओके, ये क्या है? ये transformer का बेसिक प्रिंसिपल है, Working Principle है। ओके, अब इसकी वर्किंग को समझते हैं कि transformer एक्चुअल में काम कैसे करता है। जो प्रीवियस वीडियोस थी उसमें आपने देखा होगा कि transformer में दो वाइंडिंग्स होती हैं, एक प्राइमरी जिस वाइंडिंग को हम सोर्स के साथ कनेक्ट करते हैं और दूसरी सेकेंडरी जिस साइड पर हम लोड को कनेक्ट करते हैं। ओके, तो एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है वो अब हम इस वीडियो लेक्चर में समझेंगे। Transformer में दो वाइंडिंग्स हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। क्लियर? जो प्राइमरी वाइंडिंग है उसको हमने किसके साथ कनेक्ट कर दिया? सोर्स के साथ। और सोर्स कौन सा होगा? AC source. Okay, जो प्राइमरी साइड है उसको हम कनेक्ट करेंगे एसी सप्लाई के साथ। Transformer एसी सप्लाई पर काम करता है, डीसी पर नहीं। ओके, अब इस साइड में हम कौन किसको कनेक्ट करेंगे? इस साइड को हम लोड को कनेक्ट करेंगे। क्लियर? अब सबसे पहले क्या होगा कि जब हम transformer, क्योंकि हमारे पास एक तो वाइंडिंग्स हो गई और उसके बाद ये क्या है, ये कोर है जिसके थ्रू फ्लक्स जो है वो लिंक करेगी प्राइमरी वाइंडिंग से सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ। ओके, जो फ्लक्स प्रोड्यूस होगी प्राइमरी वाइंडिंग में वो लिंक करेगी सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ, उसके लिए हमें कोर की ज़रूरत है। ओके, जो कोर कौन सी होती है? ये लैमिनेटेड सिलिकॉन स्टील होती है। कोर का मटेरियल कौन सा होता है? लैमिनेटेड सिलिकॉन स्टील। ठीक है, कोर के लिए हम कौन सा मटेरियल यूज करते हैं? Laminated silicon steel, laminated silicon steel.
ओके, ये क्या है, ये कोर का मटेरियल है। जब transformer को एसी सप्लाई से कनेक्ट किया तो उससे क्या होगा, जो अल्टरनेटिंग करंट है, अल्टरनेटिंग करंट होगा, ठीक है, ये वोल्टेज V1 हो गई। इसको थोड़ा सा डायग्राम को ना ओके, इससे क्या होगा कि आपको समझने में थोड़ी सी हेल्प मिलेगी। ओके, करंट आई जो है वो फ्लो करना शुरू कर देगा। करंट आई फ्लो करेगा नंबर ऑफ टर्न्स जो है प्राइमरी वाइंडिंग की, ये कौन सी है, N1, ठीक है, प्राइमरी साइड को हमने N1 से डिनोट कर दिया। जब करंट आई फ्लो किया नंबर ऑफ प्राइमरी टर्न्स में से, तो क्या होगा, एमएमएफ प्रोड्यूस हो जाएगी। क्या प्रोड्यूस होगा, एमएमएफ। इस एमएम, एमएमएफ से क्या होगा, फ्लक्स जो है वो सेटअप हो जाएगी। वो फ्लक्स अपनी वाइंडिंग के साथ भी लिंक करेगी, प्राइमरी वाइंडिंग के साथ भी लिंक करेगी, ठीक है, जिसमें से प्रोड्यूस हुई है, और सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ भी लिंक करेगी थ्रू मैग्नेटिक कोर। कोर के थ्रू ये सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ भी लिंक करेगी। ओके, ये क्या है, ये फ्लक्स है। ये क्या है, ये फ्लक्स है। ओके, कैसे फ्लक्स प्रोड्यूस हुई, जब अल्टरनेटिंग करंट फ्लो किया नंबर ऑफ प्राइमरी टर्न्स से। ओके, जब टर्न्स जो जिसमें करंट फ्लो कर रहा है उसमें जो फ्लक्स प्रोड्यूस हुई है वो फ्लक्स अपनी भी वाइंडिंग के साथ लिंक करेगी। जब वो अपनी वाइंडिंग के साथ लिंक करेगी तो क्या होगा कि प्राइमरी वाइंडिंग में सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी। ओके, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी, जिसको हम नाम देंगे E1 का। जो E1 है उसकी डायरेक्शन होगी मेन वोल्टेज के ऑपोजिट। क्लियर? अगर E1 नहीं प्रोड्यूस होती तो उससे क्या होगा कि जो सारा करंट है वो वाइंडिंग, जो प्राइमरी वाइंडिंग है उसमें से फ्लो हो जाएगा, क्योंकि ये कंडक्टिंग मटेरियल है और शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, transformer हमारा डैमेज हो जाएगा। क्योंकि अब अल्टरनेटिंग करंट है, जो अल्टरनेटिंग करंट के कारण जो फ्लक्स प्रोड्यूस होगी वो भी चेंजिंग फ्लक्स होगी। ओके, अल्टरनेटिंग करंट जैसे अपनी डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड को चेंज करेगा वैसे ही जो फ्लक्स की डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड चेंज होगा।
क्लियर? तो उससे क्या होगा, जब अपनी वाइंडिंग के साथ इस फ्लक्स ने कट किया तो ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी, उसको बोलते हैं सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ E1। अब ये जो फ्लक्स है ये सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ भी लिंक कर रही है। इसने पहले प्राइमरी वाइंडिंग के साथ लिंक किया, अब ये सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ भी लिंक कर रही है। इसकी जो फ्लक्स की डायरेक्शन है वो चेंज हो रही है टाइम के साथ। ओके, जब ये डायरेक्शन चेंज होगी तो क्या होगा, जब ये सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ लिंक करेगी तो उसमें भी एक ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी, उसको बोलते हैं E2। ओके, इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस हुई, जो प्राइमरी वाइंडिंग में ईएमएफ इंड्यूस हुई, वो कौन सी हुई, वो हुई self induced EMF, self induced EMF, EMF. Okay, E1 क्या है, सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ है। E1 self induced EMF, self induced EMF. Okay, अब ये फ्लक्स जब सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ लिंक किया फ्लक्स ने, तो इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस हो गई वो कौन सी होगी, वो म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ है। वो कौन सी है, म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ। ओके, क्योंकि ये किसके कारण हो रही है, जो प्राइमरी में फ्लक्स सेटअप हो रही है उसके कारण जो सेकेंडरी में ईएमएफ इंड्यूस हो रही है उसको बोलते हैं mutually induced EMF, mutually induced EMF. अगर सर्किट क्लोज होगा तो इस ईएमएफ के कारण करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, इस करंट को बोलेंगे I2, इस करंट को क्या हमने नाम दे दिया I1। ओके, सिंपल क्या है कि जब transformer को एसी सप्लाई से कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है कि करंट जो है वो फ्लो होना शुरू हो जाता है प्राइमरी वाइंडिंग में। जब प्राइमरी वाइंडिंग में करंट फ्लो करेगा तो उसमें एक फ्लक्स सेटअप हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं वो करंट से मल्टीप्लाई हो रही हैं, या कह दो कि जो कॉइल्स है उसमें से करंट फ्लो हो रहा है। ओके, तो उसमें जो फ्लक्स पैदा होगी वो फ्लक्स अपनी वाइंडिंग के साथ जब लिंक करेगी तो उससे सेल्फ इंड्यूस्ड ईएमएफ E1 इंड्यूस हो जाएगी। जब यही फ्लक्स सेकेंडरी वाइंडिंग के साथ लिंक करेगी तो उसमें E2 ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगी। कौन सी? म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ, क्योंकि जे E1 मतलब जो फ्लक्स प्राइमरी वाइंडिंग में इंड्यूस हो रही है उसके कारण इंड्यूस हुई है। ओके, अगर सर्किट क्लोज है तो करंट जो है फ्लो होना शुरू हो जाएगा। क्लियर? ये वर्किंग है transformer की। ओके।